कि नमस्कार ग्राम पंचायत में रिसीप और इकष पैंटिचर को कैसे जाने और इसके लिए मिनिस्टरिय आप पंचायत राज के ग्राम सुराज के बारे में आज का वीडियो है इसके लिए आप तोरा वीडियो देखें अगर आप चैनल पर पहली वार आएं है तो हमारे चैनल को सब्स्क्राइब पर लें और बेल आइकान को प्रेस करें जिससे आपको सूचना सबसे पहले मिले घ्मी सांदेटेर और वहाँ पर आप सर्च करेंगे इ ग्राम स्वराज्य जैसा कि आप आप देख रहे हैं स्क्रीन पे मैंने इसको पहले से डाउन्लोड कर लिया है और आप इसको ओपन करेंगे जब आप इसको ओपन करेंगे तो इस तरह से आपका ओपन होगा और यहां पे आप भासा चेंज कर सकते हैं और इसका डिफाल्ट लैंग्वेस इंग्लिस है जैसे मैंने इसको हिंदी कर दिया है मैं इसको दुबारा इंग्लिस में कर दे रहा हूं और इसके लिए आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करना है तो मैंने अपना स्टेट उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किया और यहा प्रयाग राच प्रयाग राच के बाद आप छेत्र पंचायत सेलेक्ट करेंगे तो मैंने यहां पर छेत्र पंचायत मेजा किया और इसके बाद ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत में आपका जो भी ग्राम पंचायत हो जैसे मैं यहां पर कोई यह ग्राम पंचायत ले रहा महां लीजिए कोना लिया मैंने कोई भी आप ग्राम पंचायत सेलेक्ट कर सकते जो आपका ग्राम पंचायत है तो यहां पर आप सब्मिट करेंगे यहां पर आप देखेंगे सबसे उपर उत्तर प्रदेश प्रयागराज मेजा कोना फिर आपका आता है यहां पर फाइनेशियल य JeロAL मेजिए न आपको भी आउनेश ये और प्रेश देखना है उस पर उफ्र हृँ करेंगे 2020 2021 देफाल्ट सेलेक्ट रहेगा तो जैसे अम तो 2019 2020 सेलेक्ट करेंगे को मेजिए यहां पर आपको लेकिन इसमें ग्राम पंचायत के सदस्यों के बारे में रहता है और ये फ्यूचर में अपडेट हो जाएगा और इसके अबात एप्प्रूब एक्टिविटी है ये भी अभी अपडेट नहीं है और इसके अलावा फाइनेंसियल प्रोग्रेस आप फाइनेंसियल प्रोग्रेस में जब सेलेक्ट करेंगे तो यहां पर मैंने दो हजार उननीस और बीस सेलेक्ट किया है तो आप यहां पर देखेंगे सबसे उपर ग्राम पंचायत के बारे में है लोकल बाड़ी कोड है लोकल बाड़ी डिटेल है रिसीब एक्समेंडीचर यहाँ पर आप देखेंगे 29 लाख रिसीब दिखाई दे रहा है और 6 लाखे क्याउन हजार 262 रुपए एक्समेंडीचर एक्समेंडीचर 6 लाखे क्याउन हजार दिखा रहा है इसके नीचे आपका लिस्टा इसकी जैसे सेकेंड इस्टेट फाइनेंस कमीशन फोर्थ इस्टेट फाइनेंस कमीशन थार्ड इस्टेट फाइनेंस कमीशन स्वच्छ भारत मिशन इसके बाद 14 finance commission, own resource, 12th finance, इसी तरह social, अगर आप इसमें देखेंगे fourth state finance commission, यहाँ पर आप देखेंगे 10 लाख रुपे receive amount है, और यहाँ खर्च हुआ है 77,775, आप 77,575, कहाँ खर्च हुआ है, इसकी जानकारी आप यहाँ पर click करेंगे, तो यहाँ पर सारे इसके डिटेल है, और जितने भी डिटेल है, इसमें voucher number के इसाप्स होता, जैसे मालेचे पहला voucher number इसमें दिखा रहा है और इसमें खर्च हुआ है, 66,500 रुपए, तो आप इसको डिटेल देख सकते हैं, आप डिटेल पर click करेंगे, जैसे आप डिटेल पर click करेंगे, आपको पता चलेगा, प्रधान मान देए चलिए, इसके बाद हम लोग इसको पैक करेंगे, तीन अजार पांच रुपए, इसमें डिटेल देखेंगे, यह है वाल पेंटिंग, पर्टिकुलर्स में, इसके अलावा, थर्ड में आप खोलेंगे, तो यहां पे water and sanitation पर है, प्रेम, आप पर्टिकुलर्स पढ़ेंगे, वहां पर आपको पता चल जाएगा, यह किस कारे के लिए पैसा खर्च हुआ है, और उसके बाद वर्क नेम, जैसे यह नाली बनाने के लिए है, पुलिया त हर चुए है, तो आप यहां पर क्लिक करेंगे, और यहां पर detail 17633 रुपए है, तो आप इसको क्लिक करेंगे, तो यहां पर देखेंगे के payment for primary school tile cement material, बैक करेंगे, अगर आप बैक करेंगे, तो फिर यहां से financial year, आप माल लिजे, 2018 सर्च करेंगे, तो यहां पर फाइनेशल प्रोग्रेस करेंगे, तो आपको सारा detail यहां पर 2018 का मिल जाएगा, कितना receive amount है, कितना जैसे यहां पर 14 finance commission, 23 लाख रुपए, और 14,946 रुपए रिसीब हुए है, और उसमें से 21,474 रुपए खर्च हुए है तो कहां पर खर्च हुए है, receive amount में आपको सिर्फ voucher नंबर पता चलेगा कि कैसे इसमें किस-किस voucher से कितने पैसे आए हैं, जैसे माल लिजे पहले पहला बाउचर है, 11,00,000 रुपए आ हैं, इसके बाद 5,00,000 रुपए आ हैं, तो उसका detail है, considerate पे receive हुआ है, अगर आप expenditure amount में देखेंगे, तो आपको वर्क बेस पर आपको पता चलेगा कि जैसे 1,20,000 रुपए है, तो आप इसमें detail सर्च करेंगे, तो यहां पर वर्क नियम नार से फलाने के घर तक इंटर लाकी है, इस तरह से आप किसी भी gram सभा का कितना ब्याय हुआ है, और कितना financial year में amount receive हुआ है, आप देख सकते हैं, यहां पर उत्तर प्रदेश के अलामा अधर इस्टेट का भी आप देख सकते हैं, जैसे माल लीजिए चुकि यह पैन इंडिया application है, तो आप माल लीजिए उत्तरा खंड का देखना चाहते हैं, तो उत्तरा खंड आप सेलेक्ट करेंगे, यहां पर जिला पंचायत कोई भी फिथोरागड माल लेजिए छेतर पंचायत कोई भी और इसके बाद ग्राम पंचायत करेंगे, यहां पर सब बिट करेंगे, तो आपको फिर यहां पर फाइनेंसियल प्रोग्रेस में आपको देख पाएंगे, कितना एक एमाउंट आया है, और कितना इसमें खर्च हुआ है अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और शेयर करें, लाइक करें, और अगर कहीं भी आपको कन्फ्यूजन है, तो आप कमेंट करके सूचित करें जिससे अगले वीडियो में आपको उसकी जानकारी दी चाह सकें, और ग्राम पंचायस से या किसी योजना के बारे में आप जानकारी चाहते हैं, तो जरूर कमेंट करें, धन्यवाद